जाजवार दोस्तों मिल्काउस यूटुब कैनल में आपका स्वागत है आए हम इस वीडियों आपको दिखाने वाले हैं हमारी गायों की साम की मिल्किंग यह देखिए यह आयर सायर नस्ल की गाया है जो की स्कॉर्ड लैंड में पाई जाते हैं लेकिन हमार पास एक इसलिए इसका दूठ एवरेज है आए हम देखिए इसका मिल्किंग और इसका मिल्क रिकॉर्ड हम आपको इसे अपने वेट मसीन पर वेट कर दिखाएंगे इस गॉमाता ने पंदरा फ्रोर्य को अपना बच्चा दिया था जो कि एक फीमेल काफय जर्शी नसली है आप दे इसे एयाई भी करा रखा है इसका एयाई हमने एक जुन को कराया था विजाप्ते लगवा आज चार महीने हो रहे हैं और यह गवमाता बिल्कुल सांद सभाव की है आप देख पा रहे हैं बिल्कुल आसानी से मिल्किंग होने दे रही है जैसा कि मैंने आपको बताया कि यह आयर से निसल की गया है तो उसकी पहचेयान ये है कि इसके बॉडिडी पे ब्रॉण इस्पोड पाय जाते हैं आप देख सकते हैं ब्रॉण इस्पोर्ड हो छ आप साब दिखाई दे रहा है तो चले अब हम अब आपको अपना फां दिखाते हैं और गाए भी हमारे इसलिए हमने इसमें कॉंक्रीट नहीं करवाया है अब इनकी मिल्किंग हो गई है अब हम दिखाते हैं इसका मिल्क है कि अब देख वा रहे हैं वेटी स्केल पर इसका मिल्क है तीन किलो पांसवो साट क्राम देखिए अब दूसरी गया की फिल्किंग देखते हैं यह हमारी चर्शी ब्रेट की काउ है कि इस गौम आथा ने तीस चुड़ाई को अपना दफ्चा दिया था और इसके बिच्छे मेल काउफ है आप देख पाए है और यह अभी यह 8 लीटर दूद दिनगा घरती है यह जर्शी नसल की गया है जैसा कि आज देख भा रहे हैं और बिल्कुल छोटी सी गया है जर्शी नसल की गया छोटी होती ही है आप जानते होंगे देखे यह भी बिल्कुल सांत है सभाव में बिल्कुल सांत है जैसा कि यह इवनिंग की मिलकिंग है तो आपको पदा होगा गया दोनों टाइम बराबर दूद नहीं देती है तो फूबा साम का कम दूद थोड़ा कमी होता है ठीक है कर दो आए हम उसका बेट करते हैं कि इतना दूद्धी है साम को कि आप content कि आप देख पा रहें है कि इसकी मिलक ने तोफग्स रीटर है साम की आईए अब फान हम अगली का क्योओर चलते हैं यह सहावी वालनसल काली कस आ Acting आप देख पा रहे हैं कि इसकी खात्एत है कि अ सहाव वालनसल की काली का। और इसने अपना अच्छा 21 जुलाई को दिया था चुकि अभी डेड़ महिने का हो चुका है आईए इसका विड़ भी करकर देखते हैं कि अधिया अधिया आग जोगा है जोगा है जोगा है इसक्रीन पर देख पा रहे होंगे कि पांच ट्रस ने तूटती है कि अधिया अगली गाय के वर चलते हैं यह हमारे घर की गाय है और यह हमारे पास जब छोड़ी की तब से हैं 2008 से हमारे पास है और इतने सालों में अभी तक साथ बार अपना बच्चा दी चुकिए है और आकरी बार इसने 20 फरवरी 2021 को इसमें अपना बच्चा दिया था और फिर हमने इसका AI भी 28 सप्राइल 2021 को फ़रा दिया और यह अभी मिल्किंग में है आप देख वा रहे हैं कि कमबर खतम होते होते यह पांच मैने की गाविन हो जाएगी सभाव से बहुत ही सांथ है बहुत असानी से इसका मिल्किंग हो जाता है और हमारे घर की सबसे क्यारी गया है यही है चुकि यह गाविन है इसलिए इसका मिल्क थोड़ा कम होगा आपको पता है आया देखते हैं इसकी मिल्किंग इत्ती भी आया देखते हैं आया आपको जाउआर थे को साथ यह क्या जाएट रिवित्क इन सेंगआ रिफसर इत्तिंग आया रिविए लगबग एक लिटर के आसपास आप देख बारे हैं अब देख बारे हैं अबारे हैं